स्वागत है साथियों एक बार फिर से आप सभी का Drishti pcs के UPPSC current update programme में। मैं हूं सलमान और आज हम उन सवालों के ऊपर चर्चा करेंगे जो कि बनाए गए हैं ऐसी महत्वपूर्ण खबरों के ऊपर जो सभी आपकी आगामी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकती हैं। और ये खबरें तकरीबन पिछले एक हफ्ते की हैं या कोई ऐसी महत्वपूर्ण खबर जो कि तकरीबन 10 से 15 दिनों में भी रही है जो कि आप सभी के लिए महत्वपूर्ण हो सकती है। तो ये सवाल उन्हीं खबरों के तर्ज पर बनाए गए हैं। तो एपिसोड की शुरुआत करते हैं मानचित्र से। यहाँ पर देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश राज्य का मानचित्र यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है। तो आप सभी को बताना है कि उत्तर प्रदेश में स्थित झांसी जिले की सीमा राज्य के किन-किन जिलों के साथ साझा होती है। अगर हम झांसी की स्थिति को देखें तो झांसी कुछ यहाँ पर स्थित है। इससे संबंधित कौन-कौन से जिले हैं या इससे संबद्ध कौन से जिले हैं, तो अगर हम देखें तो ललितपुर, महोबा, हमीरपुर और जालौन, यानी कि उत्तर प्रदेश के चार जिले जो है झांसी के साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं। और यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश के कुछ जिले भी झांसी की सीमा के साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं। तो मध्य प्रदेश के वह कौन-कौन से जिले हैं जो कि अपनी सीमा को झांसी के साथ साझा करते हैं, इसका उत्तर आप सभी को कमेंट सेक्शन में देना है। आइए अब देखते हैं कि इस एपिसोड का पहला सवाल क्या बनाया गया है। हाल ही में राज्य में कहां G-20 walkthon का उद्घाटन किया गया? विकल्प है लखनऊ, गोरखपुर, मेरठ या कानपुर। तो अगर इस प्रश्न के उत्तर की बात करें तो इस प्रश्न का उत्तर ए वाला हो जाएगा, यानी कि लखनऊ में G-20 walkthon का आयोजन किया गया है। अगर बात करें जी ट्वेंटी की, तो जी ट्वेंटी की अध्यक्षता इस बार भारतवर्ष को मिली है, यानी कि यह हमारे लिए एक गौरव की बात है कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत कर रहा है। इसके अंतर्गत अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश के चार जिलों में इसका आयोजन किया जाना है, यानी कि जी ट्वेंटी समिट के लिए जो वॉकथॉन का आयोजन किया जा रहा है लखनऊ में तो किया गया है। इसके अलावा आगरा, वाराणसी और नोएडा में भी इस मैराथन वॉकथॉन का आयोजन किया गया है। अगर बात करें जी ट्वेंटी की तो ये वह देश है, यानी इसके अंतर्गत वह देश शामिल है जो कि विश्व की जो संपूर्ण आबादी है उसका तकरीबन बीस फीसद हिस्सा शेयर करते हैं, यानी कि विश्व की जो साठ फीसद आबादी है वो इन्हीं जी ट्वेंटी सदस्य देशों के अंतर्गत निवास करती है। इसके अंतर्गत अगर हम बात करें इस आबादी की तो लगभग पचहत्तर फीसद से अधिक जो ट्रेड है विश्व में वो इन्हीं जी ट्वेंटी देशों के अंतर्गत किए जाते हैं। वहीं अगर बात करें जीडीपी पर तो वैश्विक जीडीपी का तकरीबन पचासी प्रतिशत इन्हीं बीस देशों के अंतर्गत आता है, यानी कि जी ट्वेंटी के अंतर्गत जो जो देश शामिल हैं, संपूर्ण विश्व की जो जीडीपी है, घरेलू उत्पादन है, सकल घरेलू उत्पाद है, उसमें से पचासी प्रतिशत जो है जी ट्वेंटी के देशों से ही आता है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ए वाला हो जाएगा, यानी कि जी ट्वेंटी walkthon का जो उद्घाटन किया गया है वो लखनऊ में किया गया है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। सवाल है, राज्य के किस जिले में अखिल भारतीय अंतर विश्वविद्यालय Malkhamb Championship का आयोजन किया जा रहा है? विकल्प है बनारस, अलीगढ़, अयोध्या या चित्रकूट। तो अखिल भारतीय अंतर विश्वविद्यालय मल्लखंब का जो आयोजन किया जा रहा है ये अलीगढ़ में किया जा रहा है और इसके अंतर्गत राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय, अलीगढ़ अखिल भारतीय अंतर विश्वविद्यालय, ये दोनों मिलकर इसका आयोजन कर रहे हैं। यानी कि जो Malkhamb Championship प्रतियोगिता है इसका आयोजन इन दो विश्वविद्यालयों के साथ किया जा रहा है। इसका आयोजन कहां पर किया जाएगा तो इसकी बात कर ले तो ये पहली चीज तो ये चार दिवसीय प्रतियोगिता होगा और इसका जो आयोजन होगा श्री वार्ष्णेय महाविद्यालय इंडोर स्टेडियम में किया जाएगा। तो यहां पर यह बात महत्वपूर्ण हो जाती है कि इसका आयोजन कहां पर किया गया। उत्तर हो जाएगा श्री वार्ष्णेय महाविद्यालय के इंडोर स्टेडियम में इसका आयोजन किया जाएगा। अब बात कर ले मल्लखंब की, तो मल्लखंब मुख्य रूप से एक पारंपरिक खेल है भारत का और इसके अंतर्गत लकड़ी के एक ऊर्ध्व खंभे या रस्सी के ऊपर विभिन्न प्रकार के करतब जो है वो खिलाड़ी दिखाता है। मल्लखंब जो है मध्य प्रदेश राज्य का राजकीय खेल भी है, तो इससे संबंधित कोई सवाल बनाया जा सकता है या यही पूछ लिया जाए कि मल्लखंब किस राज्य का राजकीय खेल है, तो यह महत्वपूर्ण हो जाता है कि आपको पता हो कि मल्लखंब जो है मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है, जिसमें एक खिलाड़ी जो है ऊर्ध्वाधर खंभे या रस्सी के ऊपर विभिन्न प्रकार के करतबे दिखाता है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ए वाला हो जाएगा। चलते हैं आगे की तरफ। सवाल है, Uttar Pradesh global investor summit 2023 का आयोजन किस स्थान पर किया जा रहा है? विकल्प है डिफेंस एक्सपो मैदान Lucknow, green park stadium Kanpur, Buddh international circuit greater Noida या केडी सिंह बाबू स्टेडियम लखनऊ। तो Uttar Pradesh global investor summit 2023 का आयोजन जो है डिफेंस एक्सपो मैदान लखनऊ में किया जा रहा है। इसके अंतर्गत अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश में वह सेक्टर जहां पर निवेश की संभावनाएं हैं उस पर मंथन किया जाएगा तीन दिनों तक। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश सरकार के अंतर्गत अगर बात करें तो पर्यटन विभाग को बीस हजार करोड़ रुपए की निवेश लाने का एक प्रस्ताव दिया गया था, जिसके अंतर्गत अगर बात करें तो इसको बढ़ा करके बाद में चालीस हजार करोड़ कर दिया गया। यानी कि पर्यटन विभाग से यह कहा गया था कि वह चालीस हजार करोड़ करोड़ के निवेश को आकर्षित करे, जिसमें अब तक की अगर बात करें तो पर्यटन विभाग की तरफ से सैंतीस हजार करोड़ के निवेश के लिए एमओयू साइन कर लिया गया है और ऐसी आशंका जताई जा रही है कि इस समिट के आयोजित होने तक जो लक्ष्य यानी कि चालीस हजार करोड़ रुपए की जो निवेश की बात की जा रही है उसको प्राप्त कर लिया जाएगा। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ए वाला हो जाएगा, यानी कि Uttar Pradesh global investor summit 2023 का आयोजन जो है डिफेंस एक्सपो मैदान लखनऊ में किया जा रहा है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं।
प्रसिद्ध दूध कंपनी अमूल राज्य के किस जिले में मिल्क प्लांट लगाएगी? विकल्प है मेरठ, बागपत, शामली या मथुरा। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है बी वाला हो जाएगा, यानी कि बागपत में अमूल के द्वारा मिल्क प्लांट लगाई जाएगा। इसके अंतर्गत बात करें तो मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से ग्लोबल इन्वेस्टर समिट जो 2023 का आयोजन किया जा रहा है, इसके अंतर्गत अमूल ने एक डील साइन की है जिसमें यह 900 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेगी, जिसमें से 800 करोड़ रुपए जो होंगे वो प्लांट लगाने के लिए किया जाएगा। और इसके अंतर्गत जब प्लांट लगा दिया जाएगा तो ऐसे उद्देश्य रखा गया है कि यहाँ से 8 लाख लीटर से अधिक दूध तैयार किया जाए इस प्लांट के अंतर्गत। और इस प्लांट के लग जाने से ऐसी आशंका जताई जा रही है कि तकरीबन 4000 से अधिक लोगों को रोजगार भी इसके अंतर्गत प्रदान किया जाएगा या मुहैया किया जाएगा। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा बी वाला हो जाएगा, यानी कि बागपत। बात कर लेते हैं अमूल के फुल फॉर्म की, यानी कि अमूल का पूरा नाम क्या है। तो अमूल का पूरा नाम है आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड। तो इससे संबंधित भी प्रश्न पूछा जा सकता है, अमूल का नाम दे देगा और पूछ लेगा कि इसका पूरा नाम क्या है। तो यहाँ पर आप सभी को पता होना चाहिए कि अमूल का पूरा नाम आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड है। चलिए अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। हाल ही में राज्य में कहां Sansad Khel Mahakumbh का आयोजन किया गया? विकल्प है गोंडा, बस्ती, कानपुर या मेरठ। आप सभी को पता होगा कि भारत में खेलो इंडिया अभियान शुरू किया गया है, जिसके अंतर्गत जो भी खिलाड़ी हैं उनको आर्थिक मदद भी दी जाती है। तो इसी के तर्ज में बस्ती में Sansad Khel Mahakumbh का वर्चुअली उद्घाटन जो है प्रधानमंत्री जी के द्वारा किया गया है। इसके साथ ही साथ अगर बात करें इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, तो मुख्य उद्देश्य यह है कि जो भी ग्रामीण स्तर के खिलाड़ी है वो भी अपनी प्रतिभा को दिखा सके, उन्हें भी ऐसे मौके मिले जबकि जब वह राज्य का नाम रोशन कर सके। तो इस खेल के पीछे मुख्य उद्देश्य यही है कि जो ग्रामीण प्रतिभाएं हैं वो उभर कर कर राज्य स्तर पर सामने आए, साथ ही साथ न केवल राज्य स्तर पर बल्कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अपनी प्रतिभा को दिखा सके और देश विदेश में अपना नाम रोशन करते हुए भारत का नाम भी गौरवान्वित करे। तो इसके अंतर्गत इसकी शुरुआत वर्चुअली तौर पर, यानी कि इसके उद्घाटन की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा उत्तर प्रदेश में स्थित बस्ती में किया गया है। तो प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बी वाला, यानी कि बस्ती। चलिए एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। सवाल है, राज्य में एडवेंचर ट्रैकिंग अभियान की शुरुआत कहां की गई? विकल्प है मिर्जापुर, Sonbhadra, हरदोई या चित्रकूट। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है बी हो जाएगा, यानी कि Sonbhadra में एडवेंचर ट्रैकिंग अभियान की शुरुआत की गई है। और इसकी शुरुआत क्यों की गई है, तो अगर Sonbhadra की स्थिति को हम देखें, यानी कि वहां के रिलीफ की देखें, तो वहां पर विंध्य और कैमूर की जो श्रेणियां हैं वो दूर दूर तक फैली है, जिसकी वजह से यहाँ पर ट्रैकिंग की जो डिमांड है वो काफी बढ़ रही है। इसी चीजों को देखते हुए Sonbhadra में वन निगम और सोन एडवेंचर नाम की संस्था ने एडवेंचर टूरिज्म की शुरुआत की है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा बी हो जाएगा, यानी कि एडवेंचर ट्रैकिंग अभियान की शुरुआत जो है Sonbhadra में की गई है। चलिए अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। अगले प्रश्न को देखने से पहले आप सभी विद्यार्थियों के लिए एक सूचना है, और सूचना यह है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा जो आगामी मेंस की परीक्षा आयोजित की जाएगी उसके लिए दृष्टि संस्थान की ओर से कक्षाएं प्रारंभ कर दी गई है और ये कक्षाएं आप सभी को ऑनलाइन मोड में दृष्टि लर्निंग ऐप के माध्यम से उपलब्ध कराई जाएंगी। न केवल मेंस के लिए बल्कि प्रीलिम्स के लिए भी कक्षाएं शुरू कर दी गई हैं। कोई भी इच्छुक छात्र छात्राएं इससे संबंधित कोई जानकारी चाहते हैं या इन कोर्सेज में प्रवेश चाहते हैं तो इस दिए गए संपर्क नंबर पर कॉल करके विभिन्न जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ इन कोर्सेज में प्रवेश लेकर के दृष्टि संस्थान के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी को और बेहतर तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। सवाल है, राज्य के किस स्थान पर AK-203 Assault Rifle का निर्माण किया जा रहा है? विकल्प है अमेठी, सुल्तानपुर, लखनऊ या प्रयागराज। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ए वाला हो जाएगा, यानी कि अमेठी। अमेठी के एक स्थान है कोरवा, यहीं पर इसका निर्माण किया जा रहा है। बात करें इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों की, तो ये काफी दिन से लंबित था, यानी कि पाइपलाइन में थी यह योजना, और जिसकी शुरुआत अब काफी लंबे इंतजार के बाद कर दी गई है। अमेठी के कोरवा में इसका निर्माण शुरू किया जा रहा है। इससे संबंधित कौन सी कंपनी है अगर उसकी बात करें तो भारत और रूस के साझा company Indo Russian private limited के द्वारा इसका निर्माण किया जा रहा है, यानी कि कलाशनिकोव सीरीज की जो 203 असॉल्ट राइफल है इसका निर्माण कार्य शुरू कर दिया गया है। और अगर बात करें तो अभी जो कोरवा में स्थित ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है तकरीबन 7 लाख राइफल का निर्माण किया जाएगा। और इसमें एक बात का ध्यान रखा गया है कि 100% तक स्थानीकरण, यानी कि इस राइफल का स्वदेशीकरण किया जाएगा, यानी कि जो राइफल होगी वह पूरी तरह से स्वदेशी तकनीक पर निर्मित होगी, स्वदेशी होगी। तो ये इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें रही। चर्चा कर लेते हैं अगले प्रश्न पर। सवाल बनाया गया है, हाल ही में प्रदेश के किस विश्वविद्यालय को यूजीसी द्वारा ए प्लस प्लस की रैंकिंग प्रदान की गई है? विकल्प है दीनदयाल उपाध्याय यानी DDU विश्वविद्यालय, राम मनोहर लोहिया विश्वविद्यालय, चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय या सबसे अंत में छत्रपति शाहू जी महाराज विश्वविद्यालय। तो अभी हाल ही में यूजीसी द्वारा ए प्लस प्लस की जो रैंकिंग प्रदान की गई है वो दीनदयाल उपाध्याय यानी DDU विश्वविद्यालय को प्रदान की गई है। और यह रैंकिंग प्राप्त होने के बाद विश्वविद्यालय प्रशासन जो है काफी उत्साहित है और इसके अंतर्गत उसने अपने अन्य कॉलेजों को नैक मूल्यांकन के लिए न केवल प्रेरित करने की योजना बनाई है, बल्कि इसके अंतर्गत जो भी कर्मचारी हैं, जो भी अधिकारीगण हैं, उनको प्रशिक्षित करने का भी एक खाका बनाया गया है। और इसके अलावा विश्वविद्यालय ने एक सेल भी बनाया जा रहा है जिसके जरिए कॉलेजों का मूल्यांकन का तरीका बताया जाएगा, साथ ही साथ इसको लेकर प्रशिक्षित भी किया जाएगा। और कोशिश ये रहेगी कि इससे संबद्ध जो भी अन्य कॉलेजेस हैं जल्द से जल्द उनमें भी नैक से मूल्यांकित की जाए। अब यहाँ पर एक टर्म आता है नैक।
नैक क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है, इसका उत्तर आप सभी को कमेंट सेक्शन में देना है। नैक मूल्यांकन की एक विधि है जो कि यूजीसी द्वारा विभिन्न कॉलेजों को रैंकिंग प्रदान करने के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है और इसका फुल फॉर्म आपको बताना है कि नैक का फुल फॉर्म क्या है। यह आप सभी का होमवर्क रहा। चर्चा कर लेते हैं अगले प्रश्न पर। सवाल बनाया गया है, Ramgarh Taal राज्य के किस जिले में स्थित है? विकल्प है सुल्तानपुर, लखनऊ, गोरखपुर या कानपुर। तो Ramgarh Taal की अगर बात करें तो यह गोरखपुर में स्थित है, इसका अपना एक ऐतिहासिक महत्व भी है। चर्चा कर लेते हैं अगले प्रश्न पर। राज्य में Boat Race का आयोजन कहां किया गया? विकल्प है Sonbhadra, गोरखपुर, वाराणसी या प्रयागराज। तो राज्य में Boat Race का आयोजन जो है वाराणसी में किया गया है और इस Boat Race के अंतर्गत अगर हम बात करें तो यहां पर 12 टीमें शामिल हुई थी, जिसमें काशी कीपर्स पहले स्थान पर आई है। इस प्रतियोगिता की अगर बात करें, जो ये चार दिवसीय प्रतियोगिता वाराणसी में आयोजित की गई थी, इसमें काशी कीपर्स जो है वो पहले स्थान पर रही है। वहीं अगर बात करें तो गंगा लहरी टीम जो है दूसरे स्थान पर तथा जल योद्धा जो है तीसरे स्थान पर इस प्रतियोगिता में आई है। तो यहाँ पर ये मुख्य बातें रही, यानी कि चार दिवसीय जो प्रतियोगिता थी इसमें किन किन टीमों का क्या स्थान रहा, हो सकता है सवाल बनाया जाए, और कहां पर इसका आयोजन किया गया था, तो ये तो सवाल बनाया ही जा सकता है। तो इससे संबंधित ये कुछ महत्वपूर्ण बातें रही और ये हमारे एपिसोड का अंतिम सवाल था और इस सवाल के साथ आज के एपिसोड को हम यहीं पर विराम देंगे। हमें उम्मीद है इन प्रश्नों के माध्यम से जिन सूचनाओं और जिन तथ्यों को आप तक पहुंचाया गया वो आगामी परीक्षा में आप सभी के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नए सवालों के साथ, कुछ नई सूचना और तथ्यों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। शुक्रिया।